एक पिछला जो वीडियो गुलामी के उपर बनाया था कि आपको कोई गुलाम नहीं बना सकता उसमें एक-दो बुद्धी जीवियों के फोन आये थे कि आप थोड़ा सा और विस्तार में बताएं तो अच्छा रहेगा और विस्तार में बताने के लिए पंच सील के जो सिद्धानत हैं या आठ सील के जो सिद्धानत हैं उनको एक-एक करके लियाना पड़ेगा जो भग्नमान बुद्ध ने पंच सील के जो सिद्धान दिये हैं जो 5% दिये हैं वो बड़े अनमोल और बड़े कमाल के हैं थोड़ा भी अगर आप चिंतर मरन करेंगे तो उसमें पूरा जीवन समाया हुआ है कहते हैं कि पंच सील के जो सिधान्थ हैं और पंच सील का जो प्रिंसिपल्स हैं जो 5 परसेप्ट हैं वो पूरे धमिक या धम साहिते या किसी धमिक के लिए प्राण का काम करते हैं उसके जीवन का काम करते हैं उसकी पल्स का काम करते हैं उसकी ब्रीध का काम करते हैं अगर ये निकाल दे जाए तो बाकी सब कच्रा रह जाता है, धम नीचे गिर जाता है, ढह जाता है, धम ही खतम हो जाता है, इसलिए ये धम के प्राण माने जाते हैं। इस पूरी अर्थ पर, इस पूरे प्लैनेट पर मनुस्य से ज़्यादा मूर्ख कोई व्यक्ति नहीं है, मनुस्य सबसे महा मूर्ख जीवों में आता है। पंच सील का जो पहला सद्धानत है, क्योंकि भग्नवान बुद्ध ने काफी सो समझके पहले नमबर पे सो रखा है, तो जैश्जी बात है कि ये सारे सीलों का हैड है, मुख्य है। और इसमें ये बात छुपी हुई है कि मनुस्य से इस प्रत्वी का, इस प्लेनेट का, इस दुनिया का सबसे बड़ा मूर्ख व्यक्ति क्यों है। उसके पास सारे जानवरों में सबसे ज़्यादा चेतना है, सारे जीवों में चेतना की सिखर पे बैठा हुआ है, चेतना का हैड है, चेतना का मतलब है कि जो उसका conscious और subconscious mind है, वो काम करता है, उसका software उसका मन सबसे ज़्यादा आगे दोड़ता है, और वो किसी भी बात को सो गुत्यों को हल्ब करने का दावब करता है। और वो लगाता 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 अपने आपको खतम करने के यंत्र पर यंत्र यंत्र पर यंत्र बनाए जा रहा है। सुक चैन खतम कर रहा है अपना। यहां तक कि जिस प्रत्वी से वो बना है, जिस अर्थ से वो बना है, जिस अर्थ के मट्रियल से वो बना है, उस अर्थ को भी लगाता लगाता रून कर रहा है, बरवाद कर रहा है, खतम कर रहा है, सारी जानवरों की जातियों में, सारे जानवर जितने भी होते हैं, वो अप अच्छा के लिए वो अपनी जान भी दे देता है किसी भी जानवर की ग्रूप में आप अगर एनिमल प्लेनेट पर उठाएंगे या डिक डिस्कवरी पर उठाएंगे तो देखेंगे कि जानवरों का एक समूँ एक जाती का दूसरे समूँ पर दूसरे वर्क पर हमला करता है मगर अपने पर नहीं करता है वो गुरूप बनाएक रहते हैं या अंडूजल रहते हैं मगर एक दूसरे पर हमला नहीं करते हैं ना एक दूसरे को मारते हैं मगर मनुस्य एक ऐसा जानवर है जो उनसे गया गुजरा है उनसे बलुकुल बेफ मतलब वो जो जानवर है जिनमें चेता नहीं है वो जादा अकलबन और समझदार है क्योंकि वो प्राकरतिन नियम पे चलते हैं और ये जो मनुस्य है इसने प्राकरतिन नियम छोड़ दिये और ये अपने ही साथी, अपने ही मनुस्य, अपने ही बच्चों को खतम कने पिलागा हुआ है। पूरी दुनिया में हाहाकार मचा हुआ है। मनुस्य, मनुस्य को मानने के लिए, काटने के लिए, सारे हतकंडे उसने अपनाये हुए है। सुख, सांती, सारी खतम है इसलिए भग्णवान बुद्ध का जो पहला सील है पानाती, पाता, विर्मणी, सिख्खा, पतंग, समाध्यामी अपने आप में बड़ा सुप्रिम और बहुत इंपोर्टन्ट है यहाँ जो भग्णवान बुद्ध ने बताया है कि हत्या सिर्फ किसी का गला काटके या किसी को गोली मारके या किसी को गेस चेमबर्म डालके या किसी को पहाड से फैक कर या किसी को केमिकल के द्वारा या किसी को एटमब के द्वारा ही हत्या नहीं होती हत्या तीन तरह से उन्होंने बताई है एक सबसे पहली जो हत्या होती है, वो होती है, मानसिक हत्या, किसी के मन की हत्या दूसरी हत्या जो उन्होंने बताई है, वाचसिक हत्या वाचसिक हत्या मतलब किसी के वचन की हत्या, किसी के विचार की हत्या वाजसिक हत्या और तीसरी हत्या है काईक हत्या यानि काया से हत्या करना सालविक हत्या यानि उसकी बोड़ी को खतम करना यहाँ जो सबसे important है वो काईक नहीं है ऐसा लगता है कि सरीर की हत्या सबसे important है मैंकर सरीर की हत्या से ज़्यादा important वाचसिख है किसी के विचार की हत्या और उससे भी ज्यादा महत्पुण है मानसिख हत्या मन की हत्या अगर आप किसी के मन की हत्या कर देते हैं तो उसके वाचसिख यानि उसके विचार वचन की हत्या उसके बोलने की हत्या और उसके जो सरीर है उसकी हत्या ऑटमेटिक हो जा सुप्रिम समझते हैं, अपने आपको सबसे ज़्यादा बुद्धिमान समझते हैं, दरसल वो सबसे ज़्यादा बेफूफ और मूर्ख हैं, वो बाल हैं, क्योंकि कोई मनुस्य अगर अपनी जाती को खतम करता है, तो वो फाइल को ही उड़ा कर रहा है, यानि जो नेचुरल नरक में रहेगा, उसका जीते जीवी उसका बिलकुल हालत खराब रहेगी, और वो तरफ तरफ के परशान रहेगा, बीमार रहेगा, और जब वो मरेगा, उसके बाद जो उसका सॉफ्ट्वेर है, जो वाई-फाई के थ्रूट अबनेट होगा, मिलेगा, यहां आत्मा नही जाके ऐसा सरी ढूनते हैं, जहां वो कोड़ फिट हो, कोई आत्मी अगर कमीना है, तो कमीना अगर पूरी जिन्दगी रहेगा, तो उसे मन उससे का अच्छा जीवन नहीं मिलेगा, किसी जानवर, किसी कमीने जानवर का, साप का, बिच्छो का, या कीडे का, कहीं उसे जाक मन की हत्या करने के बहुत सारे तरीके मनुस्य ने बनाये हुए है, मन की हत्या, रूप रंग को लेके, अगर कोई कमेंट कर देते हैं, तेरा रंग खराब है, तेरा रंग काला है, तेरी नाक ठीक नहीं है, तेरे बाल ऐसे है, ये देखता कैसे है, ये चलता कैसे है, ये खा प्रत्वी बहुत तेजी से खतम होती जा रहे हैं। तो ये जो मन को मानने के लिए जो उसका रूप रंक पे जो कमेंट के जाते हैं और जो टिपड़ी की जाती है या उसकी योगता या योगता को एक स्केल में ना पा जाता है। सबी व्यक्तियों में अपनी अपनी कोई खास बात कोई खास चीज होती है। किसी को पढ़ा हुआ अच्छा समझ में आता है, किसी को लिखा हुआ और किसी को वेवार में जो चीज है वो अच्छी समझ में आती है। बहुत सारे संत ऐसे हुए हैं जिन्होंने अक्छर ग्यान नहीं हैं मगर उन्होंने दुनिया की सरवोच चुबातें बताई हैं। भग्यनवान बहुत खुद किसी यूनिवस्टी में नहीं पढ़े, ना ही कोई अक्छर वहां होते थे, ना ही किसी ने पढ़ाया है, उन्होंने स्वत्य ग्यान सीखा और आज पूरे दुनिया के सिखर पर वो बुद्धी में आते हैं और उनका ग्यान आज भी करने के लिए बहुत सारे जो गंदे लोग हैं, जो गंदी मानसिक्ता के लोग हैं, जो बीमार लोग हैं, जो प्रत्वी को खतम कर रहे हैं, और जो प्रत्वी को के सासाथ अपने बच्चों को भी खतम कर रहे हैं, लगता उन्हें ऐसा है कि हम अपने आपको बचा रहे हैं, अपनी family को बचा रहे हैं अपने समुदाय को बचा रहे हैं अपनी जाती को बचा रहे हैं मगर जब प्रत्वी खुद खतब हो जाएगी तो कौन इसमें बचेगा एक single व्यक्ति नहीं बच सकता एक single जीटी नहीं बचेगा इसलिए कहा गया है कि मनुस्त से ज़्यादा बेफ़कूफ और मूर्ख इंसान इस प्रत्वी पर कोई है ही नहीं चेतना के सिखर पर होना का मतलब यह होना चाहिए था कि सारे व्यक्ति और सारे जानवर सुखी होने चाहिए थे मगर चेतना के सिखर पर पहुंचने के बाद मनुस्त से इतना ज़्यादा दुरबुद्धी हो गया इतना ज़्यादा बेफ़कूफ और मूर्ख हो गया कि वो लगातार दोनों हातों से इस प्रत्वी को खत्म करने में लगा हुआ है ऐसा सोचते हुए है कि वो सुरक्षित रहे और लगातार ये ठीक ऐसी स्थिती है जैसे घर में आग लगाने वाला कोई आदमी और किसी कमरे में छुपके बैठ जायर वो सोचे के आग यहाँ नहीं आएगी मैं तो यहाँ सुरक्षित हूँ तो मानसिक खत्या करने के इतने सारे कारण है कोई एजुकेसन को लेके है किसी के वेवार को लेके है किसी की पढ़ाई को लेके है किसी के बोलचाल को लेके है किसी की जात को लेके है किसी के धरम को लेके है किसी के छित्र को लेके है किसी की भासा को लेके है किसी को चलने को किसी का ढंग बहुत सारे इतने सारे कारण इजाद कर लिए हैं एक दूसरे को मानसिक बीमार बनाने के लिए मानसिक पैताणा देने के लिए मानसिक रोख करने के लिए मानसिक खत्या करने के लिए जिनकी कोई लिमिट नहीं है और बेप कूप मनुष्ट से यह नहीं समझ पाता कि अगर वो सामने वाले का मनुबल तोड़ेगा तो वो अपना भी नुकसान करेगा क्योंकि वो मनुबल तोटना या मान सिक रत्य करने में रहेगा तो प्रत्वी पे, रहेगा तो आसपास ही सारे मनुष्ट से जब दो मनुष्ट से बात करते हैं तो एक की सांस दूसरे के मुह में जाती है आक्सियन का बटवारा नहीं हो सकता एक सांस छोड़ता है, दूसरा सांस छोड़ता है, तीसर लेता है एक मैट्रो के डबे में अगर 2500-300 आदमी बैठे हों और एक साथ खड़े हों, तो वो 3-4-4 cm के दूरी पर धालड़ एक दूसरे को सांस दे रहे होते हैं उस समय कोई काश्ट, कोई क्रीड, कोई रंग, कोई कलर, कोई भेदवाब नहीं होता क्योंकि वो बेसिक नेसिटी है जो चाहिए जब कभी प्रत्वी पे कोई आपदा आती है, कोई अर्थ क्योंक आता है या कहीं आग लग लग जाती है, तब भी सब लोग भूल जाते है वो नेचुरल वे आजाता है निकल के, इसलिए नेचुरल वे आदमी के अंदर है मनुस्सरे के अंदर नेचुरल वे है मर कुछ चालाक लोग जो अपने आपको बेफकुप चालाक लोग जो ये समझते हैं कि हम अपने आपको स्वक्षित कर रहे हैं, अपने समुदाय को स्वक्षित कर रहे हैं, अपने खांदान को स्वक्षित कर रहे हैं, अपने देश को स्वक्षित कर रहे हैं वो ऐसे ऐसे उन्होंने उप्रण इजाद कर लिये हैं कि पूरी दुनिया को 600 वार तबात किया जा सकता है खतम किया जा सकता है तो मांसिक हत्या सबसे बड़ी हत्या मानी है भगवान बुद्द ने किसी के मन को तोड़ना या मन की हत्या करना उसकी काये एक हत्या, उसके वाच्छा से खत्या, यानि सरीर की हत्या और विचार की हत्या से भी जादा बड़ी मानिगी है, दूसरे नमबर पे आती है, वाच्छ सिक, यानि कोई व्यक्ति विचार देता है, कोई महिला विचार देती है, कोई बच्छा विचार देता है, कोई बच्छा अपने लेवल के बरावर नहीं समझते या वो लेवल के बरावर में आ जाएगी या आपकी सुपरमेसी चली जाएगी या जो आपका बनार्थी कवचे वो तूट जाएगा या आपको लगेगा कि आप तो बहुत उंचे पाइदान पे हैं इसकी हमत कैसे हुई कि अपना विचार दे दे या कहीं आफिस में कोई छोटा व्यक्ति सबोर्टिनेट अगर कोई अच्छी बात कहता है तो सर्फ इसलिए नहीं माननी क्योंकि अगर इसकी बात अच्छी मानी गई तो मेरा दर्जा कम हो जाएगा या कोई ऐसा व्यक्ति जो अनपड है पड़ा लिखा नहीं है अगर वो जीवन की अनुभब की कोई बात बताता है तो सिर्फ इसलिए नहीं माननी के उसके कपड़े गंदे हैं या वो बहुत ज़्यादा जानता नहीं है या वो हमारे समधाय में नहीं है ये विचारों की हत्ता, या किसी को बोलने नहीं देना, या किसी की बात को फ्लारिस्ट नहीं करना, या उसकी बात को दबाना, या उसकी मैसेज को खतम करना, या उसकी जो उसने कहा है उसकी बात को नकारना, या उसके वरोध में आना, गलत तरीके से वरोध में आना, बिना वर्ट तूडने से चारो तरफ निगेटिव एनरजी, चारो तरफ से नकारात्मक जो चीजे हैं वो बिखड जाती है और वो पूरे महौल को खराब कर देती है कोई बात सही है या खराब है उसको तरफ पे कसा जा सकता है जैसे भग्नमान बुद्ने बताया इसलिए अच्छा है कि कोई आदमी अगर अपना विचार देता है अपनी बात देता है तो उसको सुनना चाहिए समझना चाहिए और उसको इज़द देनी चाहिए विचार खराब हो सकता है तो आप अपने तर्क से उसको कहें कि यह खराब है अच्छा है तो उसको कहना चाहिए कि यह अच्छा है यह विक्ति के जीने के लिए यह प्रत्वी के जीने के लिए ये मनुस्य के जीने के लिए, ये दुनिया के जीने के लिए और ये पूरे समुदाय में एक रस्ता के लिए बहुत जरूरी है बोलने की आजादी, विचार की आजादी, कहने की आजादी, लिखने की आजादी अगर आप इसे मार देंगे तो आप अपने देश की पर्थीबा को खतम कर देंगे फिर वो आप पूरी दुनिया से लड़ नहीं सकते क्योंकि विचार अगर एक पार मरने शुरू जाते हैं तो व्यक्ति अंदर से मर जाता है सो बीमारियां उसको होनी सुरू हो जाती है क्योंकि वो विचारों की जो फाइल है वो अंदर कोड बनाती है और वो अंदर ही अंदर उसको बीमार करना सुरू कर देती है तीसरे नंबर की जो हत्या है वो है काईक हत्या काईक हत्या में सभी जीवों की हत्या के लिए निश्यद है यानि कि आपको किसी भी तरह की जीव की हत्या नहीं करनी है चाए वो मनुस्य जीव है, चाए वो चार पाय जीव है चाए वो पानी में रहने वाला जीव है, चाए उड़ने वाला है या पतंगा है क्यों नहीं करनी है काई खत्या इसका एक सिंपल सा धारण और सिंपल सा करण है जीव जितने भी पैदा होते हैं वो दो तरसे पैदा होते हैं जैसा भग्नमान बुद्ध ने विपसना करते हुए देखा एक होता है मट्रियल से और material को जोडने के लिए material को तोडने के लिए यानि जो fusion और fusion है material का चुपकना विखंडन होना या उसका सैयोजन होना जोडना या तूटना ये दो प्रेकरियाओं होती है इन दोनों प्रेकरियाओं में जब वो energy लेता है तो इसको जोडने का और इसको तोडने का एक नियम होता है वो नियम एक software से चलता है जिसको human software या animal software या जो जीव है जो life है उसका software बोला गया है जहां इसको मन बोलते हैं, मन उससे गेंदर तो जो software है वो बताता है कि कौन सा material कहां कितना जुड़ना है पानी लेगा वो, material लेगा अर्थ से, मा के पेट से लेगा, जीव के पेट से लेगा और वो उसी हिसाब से उसके अंग बनाएगा, जिस हिसाब से वो file बनी होई यह जो file है, यह transfer होती है, जब वो जीव मरता है जब वो जी मरता है तो उसका पूरे जीवन का एक record की file बनती है और उसको संखारा बोला गया है जो संखारा है जो संसकार है वो बनता है और वो wifi के तोरो सिर्फ vibration ट्रांसफर होती है energy के रूप में जब वो vibration ट्रांसफर होती है तो वो receiver ढोंटी है ठीक ऐसे जैसे mobile से हम एक अ जीव करने की capability रखता होगा और जिसमें वो code होगा otherwise तो वो फिर आगे बढ़ता चला जाएगा message और जहां उसको वो receiver मिलेगा वो ले लेगा इसी परिकार पूरे जीवन में जितनी file बनती है उस file के code के हिसाफ से file ट्रांसफर होती है और वो अगला material ढोंटी है अगला material का म software को damage करता है और उस हत्या का इतनी negative file बनती है ऐसा virus आता है कि जो बाकी file को भी खराब कर देता है, corrupt कर देता है हत्या को उन्होंने सबसे अधिक नुकसान दायक बताया है तो आपकी जो file बनती है आप जो सरीर के अंदर जो आपकी coding और decoding होती है हत्या उन समय सबसे बड़ी negative file होती है जो काफी भारी होती है इसको delete करना यतना आसान नहीं होता है विपस्तना की थ्रूपी इसलिए हत्या से बचना चाहिए किसी भी कारण सीख्की के हत्या और मनुस से अगर मनुस से की हत्या करे तो सबसे ज्यादा नुकसान दायक है और मनुस से अगर किसी सच्चे व्यक्ति की हत्या करता है तो फिर वो उसकी file इतनी ज़्यादा खराब हो जाती है उसके code इतनी ज़्यादा खराब हो जाते हैं कि वो लाखों सालों तक उसको कोई अच्छी file या अच्छा जो life है वो नहीं मिल सकती life से मुक्ति की बात निब्बान की बात तो फिर सपनों की हो जाती है इसलिए इसको अभीची निरा कुरोना अपनी भासा में कहा है जो डैमेज जादा हो जाती है इसलिए ये तीनो तरह की जो हत्या हैं ये पानाती पाता वेरवणी में आती है पानाती पाता वेरवणी सिख्छा प्रंग समाध्या का मतलब है कि आपने तीनो तरह की क अच्छर भी मार देता है तो वेपसना में देखता है कि उसके सरीर पे कितना नुकसान हुआ है अगर वहाँ कोई छपकली या कुछ मार देता है या उससे मर जाता है तो देखता है कि सरीर पे कितना बड़ा नुकसान हुआ है वहाँ देखाई देता है, महसुस होता है इसलिए कहा जाता है वहाँ कि आपको जमीन पे नीचे देखके चलना है ताकि चीटी भी ना वरे, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा सेंस्टिव होते हैं वह समय और आपको पता चलता है आम जीवन में तो यतना नहीं पता चलता मगर व्यपस्ना के थरोग पता चलता है एक वार जो लोग व्यपस्ना करके हैं वो जानते हैं और जो लोग नहीं करके हैं वो एक वार व्यपस्ना जाके अनुभब करें कि पानाती पाता वेर्मनी सारे जितने भी बिनेकनियम हैं उनका सिर्मोर या सिर्मनी या उनका हैड क्यूं कहा और क्यूं ये एक नमर पे आता है धन्यवाद हुआ है जनका सिर्मोर ये आता है ये जनका है नहींकर डिया है चैक कप्या नहीं को ऐसली है कर दो कि अदू कर दो कि अदू कर दो दो नहीं है